NIPUN BHARAT NIPUN BHARAT. NIPUN BHARAT NIPUN BHARAT.
अगर उसे भागाकार आया तो वो भागाकार के स्तर पर है। वो भागाकार नहीं कर पाया तो उसे गुणाकार देते हैं। गुणाकार भी नहीं आया तो उसे घटाव के गणित देते हैं। वो भी नहीं आया तो उसे संख्या ज्ञान का गणित देते हैं। अगर वो भी नहीं आया तो उसका संख्या ज्ञान और अंक ज्ञान गिना जाता है और वो जहाँ कहीं भी होगा वो स्तर निश्चित किया जाता है। भाषा पढ़ने के बारे में भी यही करते हैं। पढ़ने के लिए उन्हें एक परिच्छेद दिया जाता है। अगर उसे ना आए तो उसे वाक्य रचना दी जाती है। वाक्य ना आए तो शब्द दिए जाते हैं और वो भी ना आए तो अक्षर दिए जाते हैं। इस तरह से वो निश्चित करते हैं कि छात्र पढ़ने के बारे में और गणित के बारे में कौन से स्तर पर है। इस तरह यह असर का सर्वे होता है और यह असर का सर्वे राष्ट्रीय स्तर पर होता है। प्रथम नाम की एनजीओ है, वो इस तरह का सर्वे हर दो साल के बाद करती है। इसका परिणाम यह दिख रहा है या फिर इसके जो निकष आए हैं वे कह रहे हैं तिरसठ प्रतिशत छात्रों को सिर्फ पढ़ने आता है, उनचालीस प्रतिशत छात्रों को भागाकार आता है। ये कुछ पिछले साल के रिकॉर्ड है। इसमें से हमें यह पता चलता है कि हमारे स्कूल में भी दूसरे से आठवीं कक्षा तक के बहुत सारे छात्र अभी भी असर लेवल पर है। हम ये जो अभी निपुण भारत कार्यक्रम देख रहे हैं जो कि केंद्र शासन का है, उसमें राज्य शासन भी साथ में काम कर रहा है। निपुण भारत में क्या अपेक्षाएँ हैं? निपुण भारत के अनुसार अभी जो कार्यक्रम चल रहा है वो है फंडामेंटल लिटरेसी और न्यूमरेसी यानी एफएलएन। सिर्फ इसी पर काम हो रहा है। एफएलएन के आधार पर छात्रों को हम असर लेवल के छात्र बुलाते हैं। इसका मतलब वे छात्र जिनकी भाषिक बुद्धिमत्ता और गणितिक बुद्धिमत्ता सीखने की गति कम है। एफएलएन कार्यक्रम का उद्देश्य ये रखा है कि 2027 तक हमारे सारे छात्रों को एफएलएन यानी फंडामेंटल लिटरेसी और न्यूमरेसी आती हो। हमारी कक्षा में ऐसे भी छात्र हैं जिनको अभी तक फंडामेंटल लिटरेसी और न्यूमरेसी नहीं आती, उनको वो आना चाहिए, इसलिए यह सारा कार्यक्रम है। हमें यह समझना पड़ेगा कि 2027 तक जो कार्यक्रम निश्चित किया गया है वो एफएलएन स्तर पर यानी कि असर लेवल के लिए किया गया है। अब आपके ध्यान में आया होगा कि असर का मतलब है वे छात्र जिनके अध्ययन की गति कम है और उनके लिए उनका संघर्ष शुरू है। अब हम ये समझेंगे नैस लेवल क्या होता है। नैस लेवल का मतलब ऐसे छात्र जो अपनी अपनी कक्षाओं में अध्ययन निष्पत्ति के लिए काम कर रहे हैं। इन छात्रों के बारे में हमें यह पता चलता है इन्होंने असर लेवल पार किया है और जिन्हें पढ़ना लिखना आता है और उसके बाद अब वे उस कक्षा की अध्ययन निष्पत्ति पाने का काम कर रहे हैं। ये छात्र असर लेवल के थोड़ा ऊपर यानी नैस लेवल पर है। नैस लेवल का मतलब क्या है? इसका मतलब है नेशनल अचीवमेंट सर्वे।
इसमें अध्ययन निष्पत्ति की जांच पड़ताल होती है। आप ये पाएंगे कि नेशनल अचीवमेंट सर्वे हर कुछ साल के बाद किया जाता है। यह सर्वे भारत शासन की ओर से किया जाता है। ये सर्वे तीसरी, पांचवी, आठवीं और दसवीं कक्षा के लिए होता है। इस सर्वे में यह देखते हैं कि हमारे देश में प्राथमिक शिक्षण की गुणवत्ता क्या है। इसमें यह देखा जाता है उस लेवल की कक्षाओं के छात्र कितनी अध्ययन निष्पत्ति से पार हो चुके हैं। इसी को हम नैस कहते हैं, यानी नेशनल अचीवमेंट सर्वे। इस नेशनल अचीवमेंट सर्वे में अध्ययन निष्पत्ति अपेक्षित है, इसलिए हमें यह पता होना चाहिए कि अध्ययन निष्पत्ति किसे कहते हैं। अगर मैं आपसे सवाल करूं कि आपको क्या जानकारी है अध्ययन निष्पत्ति के बारे में, तो आपका जवाब यह हो सकता है, हमने अध्ययन निष्पत्ति के बारे में सुना है। कुछ लोग कहेंगे हम इसके बारे में जानते हैं, लेकिन इसमें भी अलग अलग कैटेगरीज है। कैटेगरीज से अच्छा हम इसे अगर क्रमानुसार देखें तो उसमें भी अलग अलग क्वालिटी होती है। नीचे से ऊपर और ऊपर से नीचे कैटेगरीज होती है। ये स्तर क्या है इसके बारे में जानते हैं। जैसे मैंने अभी आपको पूछा अध्ययन निष्पत्ति के बारे में आप क्या जानते हैं, तो आप में से कोई कहेगा सर मुझे मेरे कक्षा की पूरी अध्ययन निष्पत्ति मालूम है। क्या हम में से कोई ऐसा है जिसे पहली कक्षा से लेकर आठवीं कक्षा तक पूरी अध्ययन निष्पत्ति मालूम है? अगर ऐसा है तो आप बहुत ऊंची कैटेगरी में जाते हो, लेकिन मुझे लगता है कि इसकी संभावना कम है। तो हम थोड़ा आगे चलते हैं और फिर पूछते हैं, तुम्हें अपनी खुद की कक्षा की पूरी अध्ययन निष्पत्ति मालूम है क्या सारे विषयों के लिए? तो आप कहेंगे नहीं सर, इतना तो मालूम नहीं है। और थोड़ा नीचे जाते हैं तो फिर हम कहेंगे तुम्हें सारे विषयों के बारे में नहीं मालूम है, पर तुम जो विषय सिखा रहे हो उस विषय के बारे में अध्ययन निष्पत्ति आपको मालूम है क्या? फिर आप कहेंगे नहीं सर, इतना भी मालूम नहीं है। ठीक है, लेकिन तुम अभी छात्रों को पढ़ा रहे हो, उसकी अध्ययन निष्पत्ति के बारे में आपको पता है क्या? ये सवाल बदलकर हम ऐसा भी पूछ सकते हैं कि जब जब मैं कोई नया पाठ छात्रों को सिखाने जाता हूं तो उसके अध्ययन निष्पत्ति के बारे में मुझे पहले से मालूम है क्या? उसके भी नीचे का एक और स्तर है, और वो स्तर है, कोई लोग कहेंगे सर जब पाठ्य पुस्तक आया था तब मैंने अध्ययन निष्पत्ति को देखा था, उसके बाद में नहीं। इससे यह पता चल रहा है कि हमें अध्ययन निष्पत्ति के बारे में पता होना जरूरी है।